हाँ जी, तो आज शुरुआत करते हैं Motor Vehicle Act से। बेसिकली Motor Vehicle Act एक law ऑफ टॉर्ट्स का ही कोडिफाइड फॉर्म है। Motor Vehicle Act का जीनस law ऑफ टॉर्ट्स से ही निकलता है और इसीलिए इसमें law ऑफ टॉर्ट्स के सारे प्रिंसिपल्स अप्लाई होते हैं। तो इसीलिए हमें जब भी Motor Vehicle Act से रिलेटेड कोई भी केस की Drafting करना हो या कोई भी केस में एविडेंस पेश करना हो तो आपको law ऑफ टॉर्ट्स का मुख्य रूप से ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे कि जिस तरीके से law ऑफ टॉर्ट्स में आपको सबसे पहले ये बताना पड़ता है कि there should be a duty to take care, thereafter there is a breach of that duty, and thirdly there is a damage due to breach of that duty. ये तीन चीज़ें जैसे आपको किसी भी टॉर्ट्स के केस में बतानी पड़ती है, वैसे ही Motor Vehicle Act के हर केस में आपको ये तीनों पॉइंट प्रूफ करना पड़ेंगे। लेकिन इसमें जो पहला पॉइंट है, ये law बना दिया है पार्लियामेंट ने कि yes there is a duty to take care of every driver and owner of a vehicle कि वो ध्यान से गाड़ी चलाए और किसी का एक्सीडेंट ना हो। इसलिए पहला तथ्य आपको प्रमाणित करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, लेकिन दूसरा और तीसरा आपको प्रमाणित करना पड़ेगा, यानी कि नेग्लिजेंस आपको प्रमाणित करना पड़ेगी और दूसरा आपको उस नेग्लिजेंस से डैमेजेस हुए हैं वो आपको प्रमाणित करना पड़ेगा। और इसीलिए इस रिगार्डिंग प्लीडिंग्स भी आपके दावे में आना ज़रूरी है। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि Motor Vehicle Act की क्या हिस्ट्री है। चलिए।